programming सीखने के लिए हमारे चैनल LearnCoding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में हम आपको 2D array का सिंपल सा प्रोग्राम बना के दिखाएंगे clanguage में। तो इस प्रोग्राम में हम क्या करेंगे, एरे में एलिमेंट इनपुट करेंगे, उसके बाद उस इनपुट किए गए एलिमेंट को हम मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा सैंपल देख लो। हम एंटर मैट्रिक्स एलिमेंट में देखो ये चार एलिमेंट इनपुट किए हैं, वन टू थ्री फोर। तो हमें आउटपुट किस तरह मिलना चाहिए, मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट होना चाहिए वन टू थ्री फोर, यानी रो कॉलम के फॉर्मेट में हमें इस आउटपुट को प्रिंट करना है, तो उसी को हम बोलते हैं मैट्रिक्स। तो इस काम को हम करेंगे कैसे, ये कैसे प्रिंट होगा मैट्रिक्स के फॉर्म में clanguage में, तो चलिए प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास 2D array होना चाहिए जिसमें हम एलिमेंट इनपुट कर सकें, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इंटीजर टाइप का मैट नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं। दो रो दो कॉलम में मुझे अपने एलिमेंट्स को प्रिंट करने हैं, तो यहाँ पे मैंने टू टू लिख दिया, ठीक है। इसका मतलब टू रो टू कॉलम्स। आप इस आउटपुट को भी देखो, टू रो है और टू कॉलम है यहाँ पे, तो बस इसी फॉर्म में ये प्रिंट करेगा, इसीलिए ये मैट नाम का वेरिएबल लिए हैं। और दो वेरिएबल यहाँ पे यूज कर रहे हैं हम, आई और जे, जिसका यूज हम लूप के लिए करेंगे। तो सबसे पहले एक मैसेज पास करते हैं प्रिंटफ फंक्शन की मदद से, वो क्या होगा, एंटर मैट्रिक्स एलिमेंट्स, ठीक है। ये मैसेज हमने पास कर दिया। अभी हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, नेस्टेड forloop का सिंटैक्स लिखेंगे। तो यहाँ पे ये forloop रहा, इसके अंदर एक और forloop आ गया, इसी को बोलते हैं नेस्टेड forloop. सिंटैक्स लिख लिया हमने। अब कंडीशन देना है इस लूप में, तो आई का वैल्यू स्टार्ट करेंगे जीरो से, क्योंकि एरे जीरो से स्टार्ट होता है। ये जाएगा i less than two, two row two column मतलब जीरो वन में दो रो दो कॉलम हो जाएगा। उसके बाद आई प्लस प्लस, और जिस तरह से यहाँ पे हमने कंडीशन पुट किया है, इसी तरह से सेम कंडीशन हम यहाँ पे भी लगाएंगे, बस आई के जगह जे होगा हमारा। और इस वाले forloop के अंदर हम क्या करेंगे, स्कैनफ फंक्शन लिखेंगे, जो कि clanguage में इनपुट के लिए होता है। Percent D comma address of हमें मैट में वैल्यू इनपुट करना आई, उसके बाद जे। हमने एलिमेंट इनपुट कर लिया। अब हमें क्या करना है, इसे मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट करना है। आधा काम हो गया, आधा काम हो गया मतलब हमने अभी तक इतना काम कर दिया है। अब हमें क्या करना है, इस काम को पूरा करना है। तो वो कैसे होगा, बड़ा ही सिंपल है। इसी कोड को कॉपी करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, पेस्ट करके चिपका देंगे। मैसेज यहाँ पे चेंज कर देंगे, मैट्रिक्स एलिमेंट।
न्यू लाइन के लिए स्लैश एन लगा देंगे। वैल्यू प्रिंट करेंगे तो प्रिंटफ फंक्शन होगा अपने पास, इस एम्परसेंट को हटा देंगे। उसके बाद हमें रो के फॉर्म में चाहिए, कॉलम के फॉर्मेट में चाहिए, तो एक रो से हमें दूसरे रो में जंप करना है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब ये पहली लाइन में वन टू प्रिंट हो जाए, उसके बाद हम चाहते हैं हम नीचे लाइन में आ जाए, यहाँ पे थ्री फोर को प्रिंट करने, इसीलिए यहाँ पे लगा रहे हैं हम न्यू लाइन के लिए स्लैश एन, ठीक है, लग गया स्लैश एन। हमारा कोड रेडी है। एक एक लाइन हम आपको ड्राई रन करके भी समझाएंगे कि ये प्रिंट कैसे हो रहा। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको रन करके चेक कर लेते हैं ये सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो देखो जीरो एरर जीरो वार्निंग, इसका मतलब कोड हमारा बिल्कुल सही है। करते हैं इसको रन। एंटर मैट्रिक्स एलिमेंट पूछ रहा है यहाँ पे, तो अगर हम सेम एलिमेंट इनपुट कर दे वन टू थ्री फोर, तो आप देखो मैट्रिक्स के फॉर्म में ये प्रिंट हो चुका है। तो ये कैसे प्रिंट हो रहा है, चलिए हम आपको ड्राई रन करके समझा देते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमने यहाँ पे मैट में वैल्यू क्या इनपुट किया, दो रो दो कॉलम के लिए हमने वैल्यू इनपुट किया one two three four, value input हो गया। उसके बाद अभी यहाँ पे आते हैं प्रिंटिंग में। स्टार्टिंग में आई का वैल्यू जीरो है, तो यहाँ पे कंडीशन है आई लेस देन टू, तो हम लिख सकते हैं जीरो लेस देन टू। क्या ये कंडीशन ट्रू है? यस। तो अभी जे वाले लूप में आएंगे, यहाँ पे भी स्टार्टिंग में देखो जे का वैल्यू जीरो है, कंडीशन है जे लेस देन टू, तो यहाँ पे भी कंडीशन होगा जीरो लेस देन टू। क्या ये कंडीशन भी ट्रू है? यस। जब ये भी ट्रू है और ऊपर का भी कंडीशन ट्रू है, तो अभी क्या होगा, मैट आई जे प्रिंट होगा। आई का वैल्यू भी देखो जीरो है, जे का वैल्यू भी जीरो है, तो मैट जीरो जीरो में सबसे पहले क्या प्रिंट हुआ, ये वन प्रिंट हुआ। तो आउटपुट में देखो ये जो रिजल्ट है सबसे पहले ये वन प्रिंट हुआ, इसका पोजीशन है जीरो जीरो। उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ गया प्रिंट होने के बाद, ये हो गया क्या वन। अभी हम कंडीशन देखेंगे जे लेस देन टू में कंडीशन है जे का वैल्यू वन है, तो क्या वन लेस देन टू है, ये कंडीशन ट्रू। जब ये कंडीशन ट्रू है फिर क्या होगा, एलिमेंट प्रिंट होगा। तो मैट आई जे, आई का वैल्यू जीरो है, जे का वैल्यू वन है, तो मैट जीरो वन प्रिंट होगा। जीरो वन में ये टू प्रिंट होगा, तो जीरो वन कौन सा पोजीशन है, जीरो वन ये वाला पोजीशन है, टू प्रिंट हुआ है जहां पे। उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ा, ये हो गया टू। अभी यहाँ पे कंडीशन है जे लेस देन टू, तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या टू लेस देन टू है, कंडीशन फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ ये वाला forloop एग्जीक्यूट नहीं करेगा, अभी ये स्लैश एन का स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, तो हम न्यू लाइन में चले जाएंगे। यहाँ से हम यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है, अभी सिर्फ आए हैं, थ्री प्रिंट हुआ नहीं है, ओके। अभी ये स्लैश एन एग्जीक्यूट होने के बाद हम आउटर लूप में चलते हैं, यहाँ पे आई का वैल्यू बढ़ेगा, ये हो गया वन।
कंडीशन है आई लेस देन टू, तो आई का वैल्यू वन है तो हम लिखेंगे क्या वन लेस देन टू है, कंडीशन ट्रू। फिर हम जे वाले लूप में आएंगे, जे का वैल्यू स्टार्टिंग में क्या है, जीरो है, तो यहाँ पे जे का वैल्यू जीरो है। कंडीशन है जे लेस देन टू, तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या जीरो लेस देन टू है, कंडीशन ट्रू। तो फिर क्या होगा, मैट आई जे को हम प्रिंट करेंगे, तो आई का वैल्यू वन है, जे का वैल्यू जीरो है, तो मैट वन जीरो प्रिंट होगा। वन जीरो में ये थ्री एलिमेंट प्रिंट होगा जो हमने इनपुट किया है, तो वन जीरो यही वाला पोजीशन है जहाँ पे ये थ्री प्रिंट हो रहा है, ठीक है। उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ गया, ये हो गया वन। कंडीशन हम देखेंगे क्या वन लेस देन टू है, कंडीशन ट्रू। फिर क्या होगा, मैट आई जे प्रिंट होगा, तो आई का वैल्यू भी वन, जे का वैल्यू भी वन, तो मैट वन वन में क्या प्रिंट होगा, हमारा ये फोर प्रिंट होगा जो कि लास्ट एलिमेंट है। तो वन वन का कौन सा पोजीशन है, ये फोर जहाँ पे प्रिंट हो रहा है इसको बोलते हैं वन वन का पोजीशन, ठीक है। प्रिंट होने के बाद जे का वैल्यू बढ़ा, ये क्या हो गया, टू हो गया। कंडीशन देखेंगे क्या टू लेस देन टू है, कंडीशन फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ, अभी ये forloop एग्जीक्यूट नहीं करेगा, स्लैश एन एग्जीक्यूट करेगा, तो हमारा कंट्रोल अभी कहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। आउटर लूप में चलते हैं, आई का वैल्यू बढ़ेगा सबसे पहले, ये होगा टू। कंडीशन हम देखेंगे क्या टू लेस देन टू है, कंडीशन फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ, अभी ये पूरा लूप एग्जीक्यूट नहीं करेगा। तो लूप टर्मिनेट होने से पहले हमें जो रिजल्ट चाहिए था हमें वो प्रिंट में मिल चुका है। अगर आप चाहते हैं वैल्यू स्पेस में प्रिंट हो तो यहाँ पे स्पेस दे दो, प्रोग्राम को फिर से क्या करो, रन करो। अभी कुछ और एलिमेंट हम आपको इनपुट करके दिखाते हैं। एंटर मैट्रिक्स एलिमेंट में टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी। तो यहाँ पे देखो स्पेस में अभी हमारा वैल्यू टू रो टू कॉलम में मैट्रिक्स के फॉर्म में देखो प्रिंट हो चुका है। तो इस तरह से आप टू रो टू कॉलम का clanguage में मैट्रिक्स का प्रोग्राम बना सकते हैं। अगर आपको थ्री रो थ्री कॉलम का बनाना हो तो यहाँ पे आप थ्री लिखो टू के जगह पे, यहाँ पे भी थ्री लिखो और लूप एक और बार एग्जीक्यूट कराओ, लेस देन थ्री तक इन सभी को एग्जीक्यूट कराओगे तो थ्री रो थ्री कॉलम का मैट्रिक्स भी आप प्रिंट कर पाओगे। कंप्लीट clanguage सीखने के लिए यहाँ पे क्लिक करिए।